नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। गाइस ये जो वीडियो होने वाला है ना, I think बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। बहुत कुछ सीक्रेट आपके सामने मैं डिस्क्लोज करूंगा, जैसे कि जर्मनी जिनका इंटरनेशनल रैंकिंग 36 फिलहाल आसपास, जर्सी 24। बट मैं बताना चाहूँगा जर्मनी के लिए ना कुछ प्लेयर बैक करेंगे जो ना कंसिस्टेंटली यूरोप में अलग अलग बड़े कंट्रीज लाइक इंग्लैंड में डोमेस्टिक मैचेस खेलते हैं। कुछ तो साउथ अफ्रीका के भी प्लेयर्स हैं जो इस बार आपको जर्मनी के लिए खेलते हुए दिखेंगे। मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट सा ये वीडियो एनालिसिस कर रहा हूँ आपके लिए, एंड I think आप अगर ये वीडियो अंत तक देखोगे तो खुद कमेंट करके लास्ट में बताना कैसा लगा वीडियो और क्यों इंपॉर्टेंट है ये भी बताना। मैं most probably T20 Europe region qualifier का कंप्लीट कवर करने का ट्राई करूंगा, क्योंकि यहाँ पे 4 टीम खेलेंगे बेसिकली। अब ये जो है ना वर्ल्ड कप T20 qualifier है आप बोल सकते हो, तो सभी टीम्स अपने बेस्ट 11 खिलाएगा। जैसे कि जर्मनी ने देखो जो 11 भेजा ना, एकदम अलग और एकदम धांसू सा 11 मेरे हिसाब से दिखने को लग रहा है। देखो जैसे कि सिलेक्शन फिलहाल मैसेट का एज अ कैप्टन बहुत ही लेस है, बट मेरी टीम का कैप्टन बनेगा मैसेट। अब क्यों बनेगा, आप अगर रिकॉर्ड देखोगे तो आपको मालूम चल जाएगा। कंसिस्टेंटली ये खेलते आ रहे हैं कहाँ से गाइस, इंग्लैंड में क्लब्स वगैरह के लिए। मैं नीचे बताया भी हूँ, डर्बीशायर, डरहम, अलग अलग क्लब के लिए ये प्लेयर्स लोग खेले हैं। यहाँ पे एक हो गया और दूसरा डी क्लेन, ये साउथ अफ्रीका वाला है गाइस, भयंकर प्लेयर है। तो ऐसे ही आपको इन डेप्थ एनालिसिस दोनों ही टीम के बारे में मिलेगा। प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर जो मेरा एक्सपेक्टेशन रहेगा आफ्टर टॉस, नो डाउट यहाँ पे कुछ चेंजेस हो सकते हैं जिसके कारण आपको वो टेलीग्राम पे बताया जाता है, तो आप टेलीग्राम भी जरूर ज्वाइन हो जाना। सेम जर्सी, इवन जर्सी का मैं ना थोड़ा सा डोमेस्टिक अप्रैल महीने में इनका जो सीजन था डोमेस्टिक में T20 season था, T10 चल रहा था और 40 ओवर का मैच चल रहा है फिलहाल सीजन, तो ये सब कवरेज भी आपको इस वीडियो में मिलेगा। फिर मिलेगा कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस, तो मेक श्योर करना आप वीडियो अंत तक देखो। एंड आपको अगर पसंद है मेरे तरह जैसे ऐसे एसोसिएट्स और अननोन रिकॉर्ड्स के साथ जो मैचेस आते हैं और जिनके रिकॉर्ड्स कम अवेलेबल होते हैं, ऐसे मैचेस कवर करना, खेलना, तो आप जरूर सही चैनल में हो। तो सब्सक्राइब करो चैनल को फ्यूचर में ऐसे ही डोमेस्टिक रिकॉर्ड्स के लिए। और हाँ, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। ग्रीस T10 start होने वाला है, प्रोबेबल कवरेज उसका भी मिलेगा। फेस्टिव सीजन है, स्टिल मैं ट्राई करूंगा जितना भी कवर करने का ऐसे मैचेस इंटरनेशनल से भी ज़्यादा जो मैचेस जहाँ पे रिकॉर्ड आपको मालूम नहीं हो उसकी एनालिसिस आप तक पहुँचे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ना टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, क्योंकि फाइनल अपडेट इस मैच का आपको केवल टेलीग्राम पे दे पाऊंगा। मोस्ट प्रोबेबली 95% चांस है प्लेइंग 11 निकल के आएगा, तो आराम से आपको मैं टेलीग्राम पे इत्तला कर दूंगा फाइनल अपडेट। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ब्लू कलर का लिंक से आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो। कमेंट सेक्शन में भी पिन करके रख दूंगा मैं टेलीग्राम वाला लिंक, वहां से भी आप ज्वाइन हो सकते हो और आप सर्च करके भी ज्वाइन हो सकते हो अगर दोनों लिंक काम नहीं किया। फिलहाल 14,900 से 15,000 के करीब fantasyduniya मेंबर्स है, ज्वाइन हो जाना आप, फाइनल अपडेट आपको इसी पे मिलेगा। आता हूँ मैं एनालिसिस में, लाइक करके स्टार्ट रखना, इससे ना हमारा मोटिवेशन अच्छा रहता है और एक बेटर आउटपुट निकल के आता है वीडियो से। वेन्यू कहाँ होगा? डेजर्ट स्प्रिंग्स क्रिकेट ग्राउंड, कहाँ पे है? स्पेन में। स्पेन में कुछ दिन पहले भी खेल के गया था जर्मनी, स्पेन वगैरह। तो ये जो ग्राउंड है बेसिकली एक अच्छा ग्राउंड है, स्पेशली मेरे हिसाब से अगर जर्मनी बैट किया तो आपको 150 स्कोर जो I think average score है वो टच करते हुए दिखेगा। जो लास्ट सीरीज था ना जर्मनी, वहाँ पे बड़े प्लेयर्स जर्मनी के ज़्यादा खेले नहीं थे। अब यहाँ पे वो आएंगे, जो ऑब्वियसली बात है जो इंग्लैंड के डोमेस्टिक खेल के आ रहा है तो प्लेयर्स अच्छा होंगे। और जर्सी और मतलब डरहम, वॉर्सेशायर, लीसेशायर, बड़े बड़े टीम के साथ खेल के आ रहे हैं। और जर्सी जो बैटिंग करेगा तो मेरे हिसाब से ना 120 130 के करीब बनेगा ज़्यादा से ज़्यादा, इससे ज़्यादा मेरे हिसाब से नहीं बनेगा। एवरेज करोगे तो 150 बनता है, तो मैं 150 लिख के रखा हूँ। मुझे लगता है जर्मनी बैटिंग करेगा तो 150 प्लस, जर्सी बैटिंग करेगा तो 120 टू 130 रीजन में रहना चाहिए स्कोर, अगर बहुत ख़राब बॉलिंग जर्मनी नहीं किया और अगर इनका बेस्ट प्लेइंग 11 नहीं उतरा तो। 1:45 PM Indian time start होने वाला है, तो फटाफट आप उससे पहले टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना फाइनल अपडेट के लिए। क्लियर वेदर रहेगा तो आराम से आप पूरा मैच का फ़ायदा ले सकते हो एंड पूरा वीडियो का फ़ायदा जरूर ले लेना। बहुत मेहनत से बनाया वीडियो, देखते जाना आपको समझ में आ जाएगा। अब जर्मनी से मोस्ट प्रोबेबली ओपन करेंगे चिकन्ना, जो रिसेंटली हर मैच में ओपन कर रहे हैं ऑलमोस्ट। सी मैशेट इनके साथ ओपन करेंगे। ये बहुत ही बड़ा प्लेयर है जर्मनी के लिए। अब ज़्यादा खेलते नहीं है क्योंकि आपको मालूम होगा ना, साउथ अफ्रीका हो गया, जर्मनी हो गया, जर्मनी आप पकड़ सकते हो, और भी हुआ जैसे कि नीदरलैंड, आयरलैंड, तो स्कॉटलैंड, इनके प्लेयर्स जब इंग्लैंड में खेलते हैं तो कुछ डील साइन होता है इनका, जिसके कारण ब्रैंडन टेलर भी बीच में बहुत साल जिम्बाब्वे के लिए नहीं खेल पाया था, तो उसमें नहीं खेल पाएंगे ये अपने नेशनल के लिए। और डोमेस्टिक जो काउंटी होते हैं वहाँ पे खेलना पड़ता है इनको। उनमें से एक बंदा था सी मैशेट। एम रिचर्डसन, ये भी एक अच्छे प्लेयर है, ब्लेक नाउट और गणेशन, डी क्लेन एक बढ़िया हार्ड हिटर, अब्दुल शकूर रहीम जाए, तल्ला खान। प्रोबेबली देखो अगर बैटिंग और प्लेइंग 11 में ये सब लोग खेला तो ऐसा ही कुछ बैटिंग ऑर्डर होने वाला है। स्टिल मैं आपको ना टेलीग्राम पे दे दूंगा probable batting order after toss, तो आप टेलीग्राम ज्वाइन होना, इसके आसपास रहने वाला है। देखो ये प्रोबेबिलिटी है, कोई भी नहीं बता सकता मैच से पहले क्या होने वाला है डेफिनेट जो प्लेइंग 11 और बैटिंग ऑर्डर, बट हम लोग प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हैं पास्ट के रिकॉर्ड के साथ। मैं एकदम से आपको स्ट्रेट अप वे जो सच बात है वही बताऊंगा, कोई ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के नहीं बताना चाहूँगा। अब देखो रिचर्डसन को मैं क्यों पिक करूंगा अपनी टीम में। इंटरनेशनल में 5 मैच 5 इनिंग्स में 115 रन, 52 का शायद आसपास का एवरेज है इनका, और not out रहा ज़्यादातर मैचेस में, इसके कारण एवरेज हाई है। फर्स्ट क्लास मैच कौन सा माना जाता है आपको, जो 50 मतलब अनलिमिटेड ओवर्स के ना डोमेस्टिक मैचेस होते हैं। हमारे यहाँ जैसे कि रणजी ट्रॉफी को फर्स्ट क्लास गिना जाता है, इंग्लैंड में काउंटी को फर्स्ट क्लास गिना जाता है। तो वैसे ही गाइस शायद शेफील्ड शील्ड होगा ऑस्ट्रेलिया वाला, तो ये भी खेला है काउंटी 29 मैच, लीस्ट डे में 57 का एवरेज, जो इंग्लैंड का डोमेस्टिक 50 ओवर्स के मैचेस होते हैं। T20 में 24, इंग्लिश डोमेस्टिक में एक ठीक ठाक प्लेयर है, तो मैं ना अपनी टीम में जरूर प्रेफर करूंगा, स्पेशली अगर ओपन किया तो मस्ट पिक, पहला पॉइंट। दूसरा point, batting first definitely pick, क्योंकि आपको एटलीस्ट वन डाउन जरूर खेलते हुए दिखेगा, तो ये एक बढ़िया पिक हो सकता है आपको। विकी से भी पॉइंट देगा, स्ट्रॉन्ग टीम से बिलोंग कर रहा है, ऑब्वियस सा बात है, तो पॉइंट ज़्यादा देना चाहिए। तो मेरी टीम का विकी सेक्शन से मस्ट पिक हो जाता है एम रिचर्डसन, और बैटिंग फर्स्ट अच्छा खासा डिफरेंशियल वाइस कैप्टन पिक भी बना सकते हो आप फर्स्ट बैटिंग, ठीक है। वी चिकान्या, अब देखो इनका 16 मैच में 26 का एवरेज से रन अच्छा खासा है, इंटरनेशनल में बहुत सारे मैचेस खेल चुके हैं, 3 14 19 19 81 बहुत खराब रिकॉर्ड नहीं है। एंड बैटिंग सेक्शन में मुझे बहुत ज़्यादा चॉइसेस नहीं मिला, स्ट्रॉन्ग टीम से बिलोंग कर रहा है, ओपनिंग करेगा, शायद मैं ले लूँगा अगर ओपन किया तो। हरमनजोत सिंह, ये हरमनजोत सिंह कौन है मालूम है आपको? रोहित है, रोहित सिंह जो T10 में भयंकर खेल के आ रहा है। बट अगर आप इंटरनेशनल देखोगे ना, बंदे ने बॉलिंग डाला नहीं क्योंकि बॉलिंग लगता नहीं है इनका। अब देखो 27 के एवरेज से 17 मैच में 326 रन बनाया, बट इस मैच में अगर टॉप ऑर्डर में और मे बी ओपन किया तो बात अलग, मैं आपको बोल दूंगा अगर ओपन किया तो, बट अगर नहीं ओपन किया तो मैं एटलीस्ट चेजिंग में तो नहीं लूंगा, एकदम स्ट्रेट अवे मैं आपको बता रहा हूँ। बैटिंग फर्स्ट आप ट्राई कर सकते हो क्योंकि एक हार्ड हिटर है, बढ़िया बैटिंग करते हैं। आपको T10 में अगर देखे होंगे खेला तो सबसे अच्छा बैट्समैन भी था ये इस टीम के लिए, जर्मनी के लिए, और वन ऑफ the best भी है। तलहा खान और राइट लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, 9 मैच में ना 30 के एवरेज 180, ये टॉप ऑर्डर में खेल सकता है, बट एक हिट एंड मिस नेचर के प्लेयर है। 2021 में इनका कुछ 18 3 51 16 8 रन का एवर स्कोर था। थोड़े हिट एंड मिस नेचर का है, जब हिट होता है ना बहुत ज़्यादा हिट होता है, अदरवाइज मिस भी बहुत ज़्यादा मैचेस में होते हैं। अब देखो मैच क्या निकल के आ रहा है, मुझे ना टॉप ऑर्डर में ये तो फिक्स्ड, मतलब कहाँ पे मैं डालूँ इसको, ये नहीं खेला तो तलहा आपको ओपन करते हुए दिखेगा, तो आप इनके जगह तलहा को ले लेना। अगर ये बंदा खेला तो ये हमेशा ओपन करता है तो ये ओपन करेगा। मैशर ऑब्वियस सब बातें ओपन करेगा, M Richardson at least one down खेलेगा, तो मेरा टॉप 3 फिक्स्ड है। अब तलहा खान आपको अगर आएगा तो 2 डाउन आ सकता है, तो उतना नीचे मैं शायद उनको ना लूँ बैटिंग सेक्शन से, इससे बेटर है मैं किसी और को ट्राई कर लूँ। ये थोड़े रिस्क आपको लेना पड़ेगा इस मैच में। I think Talha Khan batting first करेगा तो ट्राई कर सकते हो, इवन बैटिंग सेकंड भी, स्पेशली अगर चिकन्ना नहीं खेला तो। अगर चिकन्ना खेला तो चेजिंग में तो मत ही लेना, एकदम स्ट्रेट अवे मैं बता रहा हूँ। अब्दुल शकूर रहीम जाई 17 में 14 का एवरेज बहुत ख़राब है, कभी कभार ओपन आते हैं, कभी नीचे खेलते हैं, ऊपर नीचे दाया बाया हर तरफ ये रोटेशन होता है इनका। रन इनका ठीक ठाक है, 23 ओवर में 8 विकेट है। देखो 17 मैच में 23 ओवर डाला, स्ट्रेट अवे आपको समझना पड़ेगा पर मैच पे 1 सम प्लस, चलो पर मैच में 2 से भी कम ओवर है, ठीक है, 2 से भी कम है, 1 पॉइंट समथिंग होगा। 8 विकेट है केवल 17 मैच में, विकेट टेकर नहीं है ना कि कंसिस्टेंट स्कोरर है, तो क्यों हम लोग लेंगे, नहीं लेंगे ना, तो नहीं लेंगे, ठीक है। ओपन करते हैं तो बात अलग। सही नकाश 15 मैच 17 का एवरेज, ये बैटिंग नहीं मिलेगा इनको, बट इनका जो बात है ना वो 32 ओवर है, मतलब 2 ओवर प्लस है, हर मैच में 2 से ज़्यादा ओवर करते हैं। विकेट 12 है, 15 मैच में 12, मतलब पर मैच में 1 के आसपास। फिलहाल हाईली सिलेक्टेड है, हम लोग टीम में रख सकते हैं। अगर रिसेंट रिकॉर्ड देखोगे 2 wicket 0 wicket 2 wicket 0 wicket है, कुछ ना कुछ रन है। मेरे हिसाब से ज़्यादा रन आएंगे नहीं इनके बैट से। बट हाँ, इंपॉर्टेंट बात क्या निकल के आता है ना, ये बॉलिंग आपको कराते हुए दिखेगा, ओपोनेंट वीक है, मे बी 2 विकेट एक आधा विकेट निकाल सकता है और हाईली सिलेक्टेड है तो रिस्क नहीं लेंगे। मे बी डेथ आ जाएगा लास्ट ओवर में और 3 विकेट निकाल के चला जाएगा, क्योंकि एक्सपीरियंस प्लेयर है, सीनियर प्लेयर है, तो हम लोग रख सकते हैं इनको। बट वाइस कैप्टन कैप्टन आपके ऊपर है, बनाना नहीं बनाना, मैं शायद ना बनाऊँ। वेंकट गणेशन, अब अगर ध्यान से देखोगे ना 14 मैच में 21 डाला है, पर मैच में इनसे भी इनका ओवर रेट कम है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, 14 मैच में केवल 6 विकेट, मतलब विकेट टेकर तो है ही नहीं। तीसरा पॉइंट, एवरेज भी बहुत कम है। रिसेंट रिकॉर्ड भी ऐसा नहीं है बहुत हाई नोट्स है, बट प्लेयर ठीक ठाक है, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बट फिलहाल मैं प्रेफर नहीं कर रहा हूँ। अगर स्पेशली ये बड़े प्लेयर्स खेले, मैशेट वगैरह जो खेले, मैशेट अब देखो 5 मैच 45 का एवरेज से 179 रन जर्मनी के लिए international, I for international, I for international, I for international. First class 70 match में 26 का एवरेज से 142 विकेट, लिस्ट ए 14 का एवरेज से 52 विकेट भी है इनका। रिसेंट रिकॉर्ड में ज़्यादा बॉलिंग किया नहीं, मैशेट ओपन कर रहे थे, बट मैं ना अपनी टीम में जरूर रखूंगा। ये जर्मनी है और रिसेंटली ये ना दूसरे क्लब्स के लिए खेल के आ रहे हैं, इंग्लिश डोमेस्टिक के लिए, तो मैं यहाँ पे इस मैच में मैशेट को लूँगा। हाँ, मैं रिस्क लेना पसंद करता हूँ। हाँ, ऐसा आप कर सकते हो कि पहले इनिंग्स में चलो मान लेता हूँ मैशेट का बॉलिंग है, तो इनके किसी बॉलर को कैप्टन करके इसको वाइस कैप्टन बना सकते हो, बट मैं फिलहाल थोड़े से सेफ जाना पसंद करूंगा, जो मैशेट मेरे हिसाब से फिलहाल मेरे टीम का कैप्टन ठीक है। बाकी आप एक आधा चेंजेस जरूर कर सकते हो, और मे भी आपको अगर थोड़ा रिस्क ज़्यादा लग रहा है तो मिनिमाइज कर सकते हो बैकअप टीम के साथ। ये एक बहुत बढ़िया लॉजिक है, 2 टीम के साथ खेलना, 3 मेंबर्स खेलना, डेफिनेटली प्रॉफिट होने वाला है। डैलियन अलेक्जेंडर ब्लिगनाउट, 5 मैच एवरेज 22 का है, रन है कुछ 10 ओवर में 5 विकेट। अब समझो आप बात, 5 मैच में 10 ओवर मतलब 5 मैच में 2 ओवर के आसपास, बट जब जब बॉलिंग किया हर मैच में विकेट मिला, तो ये एक इनका की पॉइंट है। Right hand batsman, right hand medium है, पर लास्ट के कुछ मैच में ना हमेशा बॉलिंग किया, और एक मैच छोड़ोगे तो हमेशा बॉलिंग से परफॉर्मेंस है, इवन बैटिंग से भी परफॉर्मेंस है। अब बैटिंग से कब परफॉर्मेंस देगा, अगर बैट फर्स्ट हुआ तब, अदरवाइज ये एक हार्ड हिटर है, शायद बैटिंग ना मिले। तो मेरे टीम में ना अगर बैटिंग फर्स्ट होता है तो आप ज़रूर यूज़ कर सकते हो, बट आपको ना ऑलराउंडर सेक्शन में मिलेंगे जहाँ पे ऑलरेडी हाईली सिलेक्टेड प्लेयर्स है, तो उनको रोटेट करके मैं इनको लेना थोड़ा सा मुश्किल है। वन साइडेड टीम में बना सकते हैं हम लोग, specially bat first. Vishnu Elam Bharti, 9 match 35 over 14 wicket, अच्छा विकेट टेकर है। ऊपर से ना मेरा पसंदीदा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, 2021 में 2 2 2 2 1, मतलब क्या कमाल का रिकॉर्ड है। अब देखो यहाँ पे क्या निकल के आ रहा है, इतना कमाल का रिकॉर्ड है, बॉलर अच्छा है, ओपोनेंट के बैटिंग थोड़ी वीक है, इतना कुछ हम लोग मद्देनजर रखते हुए ना एक चीज़ कर सकते हो, वो क्या है, इनको ना अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं, क्योंकि अगर ओपोनेंट ने 100 के आसपास रन बनाया तो मे बी यहाँ पे 2 विकेट लेने वाले बॉलर को ही शायद dream team as a captain prefer कर ले। तो मैं प्रेफर करूँगा अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है, इवन बॉलिंग सेकंड भी यूज़ कर सकते हो, बट बॉलिंग फर्स्ट एक आधा जीएल टीम में रिस्क ले सकते हो, अच्छा बॉलर है, एक विकेट तो आपको लेके देगा ही।
गुलाम अहमदी 7 मैच में 10 विकेट है। देखो विकेट टेकिंग एबिलिटी ऑब्वियसली एक से ज़्यादा है पर मैच में, तो मैं प्रेफर करने वाला हूँ। इनका एक है और जो बाकी दो बंदा है ना हाईली सिलेक्टेड, शाहीन नकाश का एक से भी कम है, अब्दुल शकूर रहीमजाई का एक से कम है और वेंकट गणेशन का एक से बहुत ही कम है, सी मैशेट का भी एक से ज़्यादा है। तो देखो एक से ज़्यादा है जो मैं उसको पहले प्रेफर करूँगा। ऑब्वियसली आपको समझना पड़ेगा ओवर रेट, 7 मैच में 28 ओवर डाला, मतलब खेलेगा तो 4 ओवर कराने का हाई चांसेस है। 9 मैच में 35 ओवर डाला, 9 मैच में 36 डाल सकता है, उसमें से 35 डाला, मतलब खेलेगा तो बॉलिंग करने का हाई चांसेस है। इतना कुछ देखते हुए मैं दोनों को अपनी टीम में लेना पसंद करूंगा। दोनों का रिस्क एंड रिकॉर्ड इनका थोड़ा ऑफ है, इनका बहुत ज़्यादा हाई है, इनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना है, इनको टीम में रख सकते हो। ऊपर से right arm off spin Ghulam Ahmadi, अगर मैं बहुत ज़्यादा गलत नहीं लिख रहा हूँ। मुस्लिम यार देखो 8 मैच में पर मैच में एक से कम है, एक्सपीरियंस प्लेयर है, 2020 में खेला था बट शायद यहाँ पे ना ही खेले। अहमद अदरक लेफ्ट आर्म मीडियम बढ़िया डिफरेंशियल पिक, बट बहुत दिन पहले खेले थे और लास्ट के 3 मैच में विकेट लेस थे। 10 मैच में 14 विकेट है, 31 ओवर है, ट्राई कर सकते हो आप। बट मैं ना पहले जो अपने की प्लेयर्स है लाइक भारती हो गया, गुलाम अहमदी होगा, इनको श्योर करूंगा अगर ये खेला तो। अगर ये नहीं खेला तो मे बी अहमद अदरक आपको 2 से 3 ओवर करते हुए दिखेगा, उस सिनेरियो में हम लोग ले सकते हैं। और मेरी टीम में सबसे बड़ा डिफरेंशियल कैप्टन, जिसको शायद मैं बॉलिंग फर्स्ट में वाइस कैप्टन ट्राई करूँ, left arm medium Leicestershire, South Africa, good recent. अब साउथ अफ्रीका के लिए, मतलब साउथ अफ्रीका के लिए नहीं खेला, साउथ अफ्रीका डोमेस्टिक में खेला था मुझे जितना याद आ रहा है, प्रोविंशियल T20 जो होते हैं उनमें से शायद, बट लीसेस्टशायर में रिसेंटली खेल के आ रहे, 2 मैच 2 इनिंग्स में 48 रन, 8 ओवर 2 विकेट। 2020 में लास्ट टाइम खेले थे जर्मनी के लिए, देखो 8 ओवर डाला, क्लियर कट अपने 4 ओवर कंप्लीट कराया, रन है इनका, बैटिंग फर्स्ट करेगा तो बढ़िया हार्ड हिटर है। साथ ही साथ फर्स्ट क्लास में 71 मैच में 225 विकेट, लिस्ट ए में 36 मैच में 53 विकेट। अब ये दो फर्स्ट क्लास और लिस्ट ए डोमेस्टिक इंग्लैंड में है, तो सोचो इंग्लैंड में इतना अच्छा खेल के आ रहा है तो यहाँ पे क्या कुछ करेगा। एंड मेरी टीम का ना बहुत ही बढ़िया कहर कैप्टन वाइस कैप्टन पिक, मैं शायद 25 मेंबर्स का लीग खेलना पसंद करूँगा इस मैच में, फिलहाल जो सिलेक्शन रेशियो है। बट अगर मैं वीडियो पब्लिक किया उसके बाद जो होगा ना, उसके बाद जो पब्लिक देखेंगे मेरे हिसाब से कोई इशू नहीं है। बहुत सारी टीम प्रोवाइडर्स देखना अपने टीम चेंजेस करेंगे और शायद कैप्टन वाइस कैप्टन टीम आसपास बना दे, बट आपको थोड़ा सा कॉल तो लेना है इस मैच में, तब ज़्यादा रिस्क होगा। अगर मैं ये वीडियो सिर्फ आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करता तो I think आपका रिजल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा होता, बट मुझे तो यूट्यूब में भी करना पड़ेगा, let's see. But आप लोग वीडियो का मैक्स फ़ायदा लेना, क्योंकि मैक्स फ़ायदा तभी मिलेगा अगर आप वीडियो देखोगे, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करोगे, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना जरूर से गाइस। आता हूँ जर्सी से। जर्सी से अगर हम लोग देखेंगे तो निक फेरी भी ओपन करेंगे। अब यहाँ पे मेरा थोड़ा कंफ्यूजन है कौन इनके साथ ओपन करेगा। आशा ट्राइब मोस्टली 1 डाउन खेलेगा, जॉन्टी जेनर जितना भी मैंने मैचेस देखे वो 2 डाउन ज़्यादा प्रेफर करता है, मे भी ओपनिंग कर ले। एच कैलियन भी ओपन कर सकता है। डोमिनिक ब्लैम्पाइट बढ़िया प्लेयर है, बढ़िया वाइस कैप्टन है, अगर बॉल फर्स्ट करता है तो ब्लैम्पाइट को जरूर यूज़ कर सकते हो। ये बॉलर नहीं है, ये ऑलराउंडर है, अच्छा खासा बैटिंग करता है। बी what differential जे सुमेरर, सी परचट। अब सी परचट जो है ना ये आपको ऑलराउंडर सेक्शन में मिलेंगे, बट ये ना मेरे हिसाब से प्योर बॉलर है। डनफर्ट कुछ काम का नहीं है। ए माइल्स, अब देखो डनफर्ट हाईली सिलेक्टेड विकी सेक्शन वाले प्लेयर, बट मैं नहीं लेने वाला। क्यों नहीं लेने वाला? सपोर्ट 17 मैच 9 का एवरेज से 54 रन, मैं क्यों लेने जाऊँ, ठीक है, नहीं लूँगा। सिलेक्शन हाई है, मुझे नहीं लगता बाद में हाई रहेंगे, एटलीस्ट वीडियो देखने के बाद तो आप नहीं रखोगे। देखो रिकॉर्ड बहुत ख़राब है, बैटिंग बहुत नीचे करते हैं, कभी कभार ओपन करते थे एक टाइम में, बट आप ओपन भी आ सकता है क्योंकि इस मैच में ना इनके पास ओपनर कोई है नहीं, तो अब एच कैलियन ड्रॉप हो जाएगा, डेनफर्ड ओपन हो जाएगा, यहाँ पे किसी एक एक्स्ट्रा बॉलर यूज़ करेगा टीम। बट मेरे हिसाब से ओपन भी करेंगे तो शायद ये अपना विकेट पहले 3 ओवर में लॉस करना चाहिए। अब हो सकता है कल 100 रन कर दे, बट मैं नहीं लेने वाला। ऑन पेपर ऑन रिकॉर्ड्स मेरे हिसाब से सही नहीं लग रहा, बाकी तो आपको मालूम है मैं रिकॉर्ड के ऊपर बिलीव करता हूँ ना कि सिलेक्शन। जॉन्डी जेनर 17 मैच 17 इनिंग्स में 365 रन, अच्छा खासा रन है, ठीक ठाक रन है, डिसीजनली अच्छा खेला है और इनका भी थोड़ा इंग्लिश डोमेस्टिक में मतलब एक्सपीरियंस है। सेम बात English domestic experience Nick Ferry भी, शायद आप दोनों को ट्राई कर सकते हो। 14 मैच में 23 का एवरेज से 303 रन है, दोनों आपके लिए ठीक ठाक पिक है। आप देखो बैटिंग सेक्शन में ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा आपके पास मतलब गो टू पिक्स है, एटलीस्ट Dream11 में तो नहीं है, तो उस सिनेरियो में मे भी हम लोग दोनों को यूज़ कर सकते हैं। अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है इस टीम का तो इनके एक्स्ट्रा बॉलर ले सकते हो अदर्स ऐप में, बट Dream11 में फॉर्मेशन 3 ऑलराउंड मतलब 3 बैट्समैन लेना ही है। उस सिनेरियो में I think दोनों को ट्राई कर सकते हो, हाईली सिलेक्टेड है, बहुत कुछ हम लोग को यहाँ पे लफड़ा करने का कुछ मतलब नहीं है। English domestic experience Nick Ferraby, Jonty Jenner, मुझे नहीं लगता ये दोनों 100 रन कर देगा, 50 रन कर देगा। निक फेरेबी तो करेगा ही नहीं मेरे हिसाब से, जॉन्टी जेनर शायद कुछ आसपास करे, मतलब 30 या 35 के करीब, बट स्टिल दोनों को हम लोग ट्राई कर सकते हैं। चार्ली ब्रीनन अंडर 19 खेल के आ रहे हैं, फिलहाल मत लेना। हैरिसन क्लेटन अंडर 19 खेले थे कुछ, नहीं ये बहुत साल पहले 2020 में खेले थे शायद, कुछ बहुत दिन पहले। एक्चुअली जर्सी जो अपना लास्ट इंटरनेशनल मैच खेला था ना वो बहुत दिन पहले खेला था, और अंडर 19 जो हुआ था 2021 सितंबर महीने में इनका अंडर 19 हुआ था, यूरोप रीजन क्वालिफायर का कुछ। अब देखो, अब ये दोनों को मैं शायद बहुत ज़्यादा प्रेफर ना करूँ, आप चाहो तो कैलियन को प्रेफर कर सकते हो जो एक्सपीरियंस प्लेयर है सीनियर लेवल में, बट मैं शायद दोनों को प्रेफर ना करूँ। चार्ल्स पर्चर, अब देखो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैच का। अब समझो बात, 15 मैच 5 इनिंग्स में रन तो क्या ही नहीं ये बंदा, मतलब क्या है, ऑलराउंडर नहीं है, पहला पॉइंट निकल के आया, लिख के रखना। 47 ओवर डाला, मतलब पर मैच में 3 ओवर, मतलब ओवर ऑलमोस्ट कराता है अपना कंप्लीट। राइट मीडियम है, मतलब डेथ करा सकता है, कैप्टेंसी करेगा, I repeat captaincy करेगा तो डेथ कराने का हाई चांसेस है क्योंकि वहाँ पे विकेट ज़्यादा मिलते हैं, तो कैप्टेंसी करेगा, डेथ करा सकता है, तो बॉलिंग फर्स्ट ठीक है। 47 ओवर में ना केवल 20 ही विकेट मिला है। अब समझो बात, 15 मैच में कोई बंदा 20 विकेट निकाला, ऐसा नहीं है कि बहुत हाई नोट्स है, बट ऐसा नहीं है कि बहुत ख़राब भी खेला है। बॉलिंग फर्स्ट आपके लिए मस्ट हो जाता है, ऑलराउंडर नहीं है, bowler as a bowler treat करना, ठीक है। बेंजामिन what, इनको एज अ ऑलराउंडर ट्रीट कर सकते हो। 13 मैच में 215 रन, रन बहुत ज़्यादा है इनसे, ठीक है। एवरेज भी बहुत हाई है, 39 ओवर, मतलब 13 में 39, मतलब पर मैच में 3 ओवर के आसपास, हाँ ऑलमोस्ट परचट जैसा।
10 विकेट है। विकेट में थोड़ा कम है, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा कम है। लेग स्पिनर है बेंजामिन वार्ड, आप डिफरेंशियल जरूर यूज़ कर सकते हो। ऐसा हो सकता है चार्ल्स पर्चर्ट विकेट लेस जाए और बेंजामिन वार्ड आपको 3 रन करते हुए दिखे, तो ऑब्वियसली बेंजामिन वार्ड आपको स्मॉल लीग में लीड करा देगा। बट अगर चार्ल्स पर्चर्ट ने एक विकेट निकाला, बेंजामिन वार्ड बॉलिंग नहीं आया, तो आपका ना बहुत लॉस होगा। तो risk takers can go with Benjamin Ward और maybe backup team Benjamin Ward और small league safe team Charles Pritchard, ये रोटेशन आप यूज़ कर सकते हो। जैक ट्राइब का कुछ ऐसा रिकॉर्ड अंडर 19 खेल के आ रहे हैं, मैं शायद बहुत ज़्यादा प्रेफर ना करूँ क्योंकि अंडर 19 में कुछ बात अलग था और यहाँ पे ना एक जर्मनी का स्ट्रॉन्ग टीम मुझे दिख रहा है असर ट्राइब, ये थोड़े मुझे अच्छे लगे अंडर 19 में, बहुत बढ़िया खेला इस टीम के लिए। बट ये कंसिस्टेंटली 2 डाउन खेल रहा था, इस बार मुझे लगता है 2 डाउन और 1 डाउन, जॉन्टी जेनर अगर 2 डाउन खेला तो 1 डाउन खेला तो ये 2 डाउन खेलेंगे, कुछ आसपास खेलेंगे ऐसा आसपास। ये ठीक ठाक प्लेयर है, पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं और ठीक ठाक बैटिंग भी कर लेते हैं। डोमिनिक ब्लैम्पाइट अगर बॉल फर्स्ट करता है कैप्टन वाइस कैप्टन यूज़ कर सकते हो। Recently most improved player for Jersey, 6 run last match में बॉलिंग नहीं किया, थोड़ा ऐसा होता है इनका। 43, 6 run 2 wicket, 4 0 wicket, leg spin कराता है, राइट हैंडेड बैट। एक इंपॉर्टेंट बात क्या है ना, ये जब विकेट लेते हैं ना गुच्छे में विकेट लेते हैं, और ये जब विकेट नहीं लेते ना विकेट नहीं लेते, ऐसे टाइप के प्लेयर है। तो नेचर इनका मुश्किल है समझना। स्टिल अगर ट्राई करना है तो vice captain first innings bowling में ट्राई करना। 17 मैच में 24 विकेट है, रन है इनका, कुछ ना कुछ करते रहते हैं और बड़ी टीम के अगेंस्ट अच्छे खेलते हैं। तो मेरी टीम का मस्ट पिक एलियट माइल्स, 14 मैच में 17 विकेट है। रिसेंट रिकॉर्ड कुछ ऐसा है, ये कुछ है, ज़्यादा कुछ नहीं है, बट हाँ 40 ओवर में 17, बॉलिंग फर्स्ट करेगा तो बॉलिंग कंप्लीट कराएगा। राइस पामर मैं फिलहाल प्रेफर नहीं कर रहा हूँ। जे सुमेरियर ये ना डर्बीशायर के लिए सेकंड 11 के लिए खेले हैं, डिसेंट फॉर्म है इनका फिलहाल, और जो मतलब काउंटी वगैरह होते हैं उसमें खेले। काउंटी तो आप बोल नहीं सकते हो सेकंड 11 है, बट फर्स्ट क्लास मैच भी नहीं बोल सकते हो, मतलब अनलिमिटेड ओवर्स क्रिकेट। 8 मैच 6 इनिंग्स में 34, इंटरनेशनल में 20 ओवर में 7 विकेट है, ठीक ठाक प्लेयर है जूलियस सुमेरियर। गाइस इनको ना बैटिंग आता है, फिलहाल ये बहुत ज़्यादा बैटिंग भी अच्छे कर रहे हैं, ट्राई कर सकते हो आप। ऑलमोस्ट सी पर्चर्ड और गाइस आप बोल सकते हो सी पर्चर्ड, फिर हो गया बेंजामिन वर्ड और ये जे सुमेरियर से किसी एक को ले सकते हो। बॉलिंग फर्स्ट तीनों को ट्राई कर सकते हो क्योंकि बॉलिंग से ना कोई भी 2 विकेट निकाल सकते हैं। ऑब्वियसली डेथ कराएगा तो मैं हर बार एक ही बात बोलता हूँ कि डेथ बॉलर्स को जरूर यूज़ कर सकते हो, जैसे कि तीनों बॉलिंग करा सकते हैं। डेथ स्पेशली गाइस जुएल सुमीरियर आपको डेथ करते हुए दिखेगा मोस्ट प्रोबेबली, जो राइट मीडियम करते हैं, और Charles Pritchard. Benjamin Ward guys आपको डेथ शायद ही करते हुए दिखे। डैनियल बिरल एक ही मैच खेला है जो 50 लिस्ट ए मैच खेला है। लिस्ट ए वो आपको आईसीसी रिकमेंडेड नहीं था बट था कुछ, 4 विकेट निकाले थे एंड 2017 अंडर 19 में ना इनका रिकॉर्ड अच्छा था। बिरल ट्राई कर सकते हो, ये कहाँ से आके क्या कुछ कर जाएगा। Differential first innings bowling, right arm medium, maybe death try करने से कर लेना, अदरवाइज मेरे हिसाब से रोटेशन फिलहाल स्मॉल लीग में तो दूर रह सकते हो। अब कुछ इंपॉर्टेंट बात ना आप कमेंट करके बताना कि आपको क्या चाहिए। मेरे पास एक स्क्रीनशॉट है, शायद अप्रैल महीने में हुआ था इनका T20 domestic Jersey में, तो उसका स्क्रीनशॉट मेरे पास है, PDF करके भेज दूंगा अगर आपको चाहिए होगा। मैं यहाँ पे वीडियो बड़ा नहीं करूँगा, ऑलरेडी बहुत बड़ा हो गया एंड मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव भी है। आपको कैसा लगा आप कमेंट करके बताना। बहुत दिन बाद वीडियो आ रहा है और I think fresh भी लग रहा हूँ मैं। कैप्टन चॉइसेस में सबसे बड़ा नाम सी मैशेड, नो डाउट मेरे हिसाब से डिफॉल्ट चॉइस है। ओपनिंग करेंगे, मोस्ट प्रोबेबली 4 ओवर करना चाहिए, एक अच्छा प्लेयर है और मैं बैक करना चाहूँगा। अगर बॉलिंग नहीं करता और 0 रन करता है तो हमारे लिए ना बहुत धांसू सा लॉस हो जाएगा, बट रिस्क लेना है गाइस, रिस्क है तो रिस्क है और रिस्क है तो गाइस मजे है गाइस, रिस्क लेना पड़ेगा यार बड़ा विनिंग के लिए। डी क्लेन एक विकेट टेकर है एंड बॉलिंग फर्स्ट करेगा तो कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर यूज़ करना। इवन बॉलिंग सेकंड भी मैं ज़्यादा अफसोस नहीं करूँगा क्योंकि बैटिंग करेगा पहले इनिंग्स, शायद दो ज़्यादा नहीं 10-12 बॉल में 20 रन 25 रन कर दे, एक्स्ट्रा पॉइंट। और डोमिनिक ब्लैम्पाइट बॉल फर्स्ट यूज़ करना है तो करना, अदरवाइज मत करना। Any other German bowler use कर सकते हो। एक बंदा है ना जर्मन का जिसको मैंने आपको बोला था करेंटली बहुत ही अच्छा, ज़्यादा बहुत ही नहीं बहुत ही ज़्यादा अच्छा फॉर्म है। ये दोनों स्पेशली भारती भाई यार, भारती को यूज़ कर लेना। और कुछ भी अपडेट होगा आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे आ जाएगा, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। फिलहाल मैच कैप्टन है, वाइस कैप्टन डी क्लेन। अब ये हाँ लेस सिलेक्टेड प्लेयर्स को बनाना मेरे हिसाब से रिस्क है, बट क्या है ना आपको मालूम है मैं हमेशा रिस्क लेना पसंद करता हूँ। जो पसंद करते हैं उनको लेना और एकदम से कॉपी पेस्ट मत कर देना, क्योंकि ना आफ्टर प्लेइंग 11 चेंजेस होना चाहिए। जैसे कि रिचर्डसन ठीक है, चिकन यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क हो सकता है अगर प्लेइंग 11 नहीं निकला, मोस्ट प्रोबेबली निकलेगा। तला खान भी ओपन कर सकते हैं तो उनको यूज़ कर सकते हो। पहला पॉइंट जॉन टी, निक फेरे भी, एस नकाश। अब इन दोनों के जगह एक्स्ट्रा बॉलर में ले सकता था बट Dream11 अलाउ नहीं करेगा। सी परचर फिलहाल मेरी टीम का पार्ट, यहाँ पे जे सुमीरेर और बी वार्ड, इन दोनों से किसी एक को भी ट्राई कर सकते हो, एटलीस्ट जीएल में तो जरूर करना। साहिर नकाश फिलहाल मेरी टीम का पार्ट है, जी रसूल अहमदी है, वी भारती है और डोमिनिक ब्लेम्पाइड। अब एक और प्लेयर मतलब कौन है गाइस, वो मतलब कौन है गाइस, आ जाता हूँ मैं एक मिनट, हाँ नाम ही भूल गया मैं। जो लो आ जाते हैं, हाँ अहमद हमीद वर्दक। अब ये बदला बंदा अगर खेला तो सही नकाश का थोड़ा और ओवर कर सकता है, तो हमीद वर्दक जो भी नाम है इनको भी ट्राई कर सकते हो। और भी कुछ अपडेट के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you, bye.